नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवानी। Anant Singh जब से पैरोल पर बाहर आए हैं तब से चर्चा का बाजार गर्म है। जेल से बाहर आने के बाद से ये कयासबाजी लगातार लगाई जा रही थी कि Anant Singh बाहर आने की खासा वजह जमीन से जुड़े मामले नहीं है, बल्कि Lalan Singh के पक्ष में वोट करवाने के लिए वो आए हैं, यानी कि मताधिकार को वो प्रभावित करवाएंगे। इस बार इस मामले को लेकर चर्चा काफी हो रही थी। ऐसे में आपको बता दें कि Anant Singh पर गंभीर आरोप लगा हुआ है। चौथे चरण तक का मतदान संपन्न हो चुका है। तेरह मई को मुंगेर लोकसभा क्षेत्र पर मतदान संपन्न हुआ। आपको बता दें कि सबसे कम मतदान मुंगेर लोकसभा क्षेत्र में ही हुआ है, लेकिन कम मतदान के पीछे दो वजह बताई जा रही थी। एक वजह यह थी कि लोग सरकार को बदलना नहीं चाहते हैं, इस वजह से मतदान कम हुआ था। देखा जाता है कि जब भी मतदान अधिक होता है तो लोग चाहते हैं कि जो तत्काल सरकार मौजूद है उसे बदलना है, लेकिन इस बार Lalan Singh की लहर कायम करने के लिए मतदान अधिक नहीं हुआ, ये चर्चा हो रही थी। दूसरा कारण अब स्पष्ट होकर सामने आया है, जिस कदर से आपको बताया कि आरजेडी की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि Lalan Singh को पैरोल पर इसलिए बाहर लाया गया था ताकि वो मतदान के दिन अपना खासा काम कर सके। खास काम ये था कि Lalan Singh के पक्ष में वोट करवा सके, बूथों पर कब्जा कर सके, और यही वजह निकलकर सामने आई है और जिस पर लगातार कटाक्ष कर रहे हैं विपक्ष, यानी आरजेडी महागठबंधन की तरफ से इस मामले पर लगातार राय प्रतिक्रिया दी जा रही है। इस पर आपको बता दें कि कार्रवाई की मांग भी उठाई जा रही है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि तेरह मई को मतदान होते होते कई जगहों से यह रिपोर्ट आने लगी कि jdu के कई कार्यकर्ता जो हैं, जो छात्र नेता हैं, वो बूथों पर कब्जा कर रहे हैं और बूथों पर कब्जा Anant Singh के द्वारा करवाया जा रहा है, जिसके बाद से अब इस मामले पर अब आरजेडी मैदान में उतरकर Anant Singh के खिलाफ कार्रवाई करवा रही है, नीतीश सरकार के खिलाफ कार्रवाई करवाने की मांग कर रही है। आपको बता दें कि आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने इस बात को लेकर निर्वाचन आयोग में पदाधिकारी को पत्र लिखकर इस पर जानकारी दी है कि जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए। हमारे पास सबूत है कि बूथों पर, यानी कि चौसठ बूथों पर कब्जा किया गया, धांधली के बड़े आरोप यहां पर निकलकर सामने आ रहे हैं और आरजेडी के कई छात्र कार्यकर्ता नेताओं को मारा गया है, पीटा गया है और वो अस्पताल में भर्ती हैं। इस मामले को लेकर जब तेजस्वी यादव से राय ली गई, उनसे उनका जवाब मांगा गया, तो तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर कहा है कि हम पहले से ही कह रहे हैं कि पैरोल पर Anant Singh को इसलिए ही लाया गया है कि वो चुनाव को प्रभावित कर सके, अपने पक्ष में, खास तौर पर कि Lalan Singh के पक्ष में वोट करवा सके। और यही वजह था कि नीतीश सरकार यानी कि गृह मंत्रालय ने जमीन मामले को जोड़कर anant singh को पैरोल पर बाहर निकाला है पंद्रह दिन पर। वहीं पर इस मामले पर यह भी चर्चा हो रही थी कि अगर जमीन से जुड़े भी जो भी विवाद है उनको निपटारा करना है अपने पुश्तैनी जमीन पर, तो उस मामले को वो चुनाव के बाद यानी कि तेरह मई के बाद भी निपटा सकते थे, गृह मंत्रालय चुनाव के बाद भी उन्हें बाहर निकाल सकता था। इस तरीके की बयानबाजी लगातार चल रही है। बता दें कि मोकामा के पूर्व विधायक anant singh का बोलबाला है और ऐसे में anant singh के सामने अशोक महतो खड़े हैं और मुकाबला यहां पर दो बाहुबली के बीच में देखा जा रहा था। हालांकि इस मामले पर जब जमीनी कार्यकर्ताओं से पूछा गया, लोगों से इस पर राय ली गई, तो उन्होंने कहा है कि अशोक महतो कहीं ना कहीं इस बार अपने चुनाव में एक सीधे तौर पर चुनाव लड़ने की ठानी थी और उनके तरफ से कोई भी धांधली का आरोप नहीं आया है। लेकिन सबसे बड़ा आरोप जो आया है आरजेडी ने anant singh पर लगाया है कि तेरह मई को उन्होंने कई बूथों पर मतदान अपने पक्ष में करवाने की कोशिश की है, बूथों को खरीदा। इसके साथ साथ आरजेडी की तरफ से यह भी आरोप लगाया गया है, मनोज झा ने साफ तौर पर राज्यसभा सांसद मनोज झा ने कहा है कि इस बार देखा गया कि anant singh अपने कुछ कार्यकर्ताओं के साथ, अपने कुछ नेताओं के साथ पहुंचकर बूथों पर कब्जा करवाने की कोशिश किए हैं और साथ ही उन्होंने कहा है कि बूथों पर धांधली हुई है और सबसे बड़ी धांधली ये हुई है कि पुलिस प्रशासन भी उनके पक्ष में वोट करवाए हैं और पुलिस प्रशासन भी मिली हुई थी। बता दें कि मुंगेर लोकसभा क्षेत्र में मतदान जैसे ही संपन्न हुआ उसके बाद आरजेडी सीधे निर्वाचन आयोग पहुंचती है और वहां पर उन्होंने शिकायत दर्ज करवाई है जदयू के खिलाफ। जदयू के कार्यकर्ता पर गंभीर आरोप लगाते हुए, छात्र नेताओं पर गंभीर आरोप आरोप लगाते हुए और मुंगेर की जमीनी कार्यकर्ताओं पर आरोप लगाते हुए कहा गया है कि ये लोग चुनाव को अपने तरफ आकर्षित करने के लिए, अपने तरफ वोट करवाने के लिए बूथों पर कब्जा किए हैं और यही वजह है कि इस बार मुंगेर लोकसभा क्षेत्र में जो वोट प्रतिशत है वो कम नजर आया है और साथ ही यहाँ पर धांधली की स्पष्ट रूप से जो रिजल्ट है वो देखने को मिली है। इस बात को लेकर आरजेडी लगातार हमलावर है और सबसे बड़ी बात इस पर यह निकलकर सामने आई है कि तेजस्वी यादव का बयान इस कदर सामने आया है कि anant singh ही वो फैक्टर है जिन्होंने ये काम करवाया है। anant singh को गृह मंत्रालय ने इसीलिए बाहर निकाला है ताकि वो चुनाव को प्रभावित करवा सके और चुनाव अपने तरफ यानी कि मतदान अपनी तरफ करवा सके। lalan singh के लिए आपको बता दें कि anant singh जो है वो चुनावी मैदान में लगातार डटे हुए थे और anant singh लगातार lalan singh के लिए चुनाव प्रचार कर रहे थे। उन्होंने इनडायरेक्टली वे में आपको बता दें कि अप्रत्यक्ष रूप से उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि मैं चुनाव मेरा चुनाव से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन वो घर घर गली गली जाकर महिलाओं से वोट मांग रहे थे। साथ ही साथ उन्होंने यह भी अपील की थी कि lalan singh जो है भारी मतों से इस बार जीतने वाले, और यही आरोप आरजेडी लगा रही है। यहाँ तक कार्रवाई के लिए उन्होंने पत्र भी भेजा है। आपको बता दें कि इस मामले को लेकर उन्होंने एच श्रीनिवास के पास पत्र लिखा है और उन्होंने कहा है कि जल्दी इस मामले पर कार्रवाई किया जाए। और पदाधिकारी के पास पत्र भेजने के बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने स्पष्ट किया है कि पेरोल का मामला यह था कि वो लोग इस मामले को जोड़कर anant singh जो है अपनी जमीनी कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर बूथों पर कब्जा कर सके। वहीं पर तेजस्वी यादव ने इस मामले पर यह भी आरोप लगाया है कि जो लोग जंगल राज की दुहाई दे रहे हैं वही लोग जंगल राज कायम कर रहे हैं। मत, मतदान अपने तरफ करना और बूथों पर कब्जा करना ये जंगल राज ही है। और ये बात तेजस्वी यादव ने कहा है कि जंगल राज की बार बार दुहाई देने वाले लोग जो जंगल राज का आरोप हमारे परिवार पर, आरजेडी पर लगाते हैं, वही इस बार के लोकसभा चुनाव में जंगल राज कायम करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि इस मुद्दे पर आपकी क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। इस वीडियो को आप हमारे YouTube चैनल ek news 24 पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।